तो दोस्तों KBC 15 में 1 करोड़ रुपए जीतने वाले जसकरण सिंह के हाथ में कितने पैसे आए? आफ्टर टैक्स कट, टैक्स कटने के बाद जसकरण सिंह के हाथ में कितने पैसे आए? तो आज के वीडियो में मैं यही बात करने जा रही हूँ, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। साथ ही साथ चैनल पर नया है तो चैनल को SUBSCRIBE- करके बेल वाले आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरीके की इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ लाती रहती हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अमिताभ बच्चन के शो केबीसी में हॉट सीट पर बैठे कंटेस्टेंट को यही कोशिश रहती है कि वह ज़्यादा से ज़्यादा प्राइज मनी अपने नाम कर ले। हाल ही में इस सीजन को जसकरण सिंह के रूप में अपना पहला करोड़पति मिला है। हालांकि क्या आप जानते हैं कि 1 करोड़ रुपए जीतने वाले जसकरण के हाथ में आखिर कितने पैसे आए? तो चलिए बताते हैं आपको। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अमिताभ बच्चन की होस्टिंग वाले टीवी पर सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाला क्विज शो कौन बनेगा करोड़पति है। और ये सपना जो लगभग हर शख्स देखता है कि वहीं घर बैठे दर्शकों को भी इसे काफ़ी प्यार मिलता है। तो 15वां सीजन टेलीकास्ट किया गया, जिसमें 1 करोड़ की राशि जीतने वाले जसकरण सिंह ने पूरे जो है 1 करोड़ रुपए जीते, 7 करोड़ का जवाब वो नहीं दे पाए। तो जसकरण ने 1 करोड़ रुपए की प्राइज मनी जो है अपने नाम कर ली है। शो में बेशक यही दिखाया गया कि जसकरण ने 1 करोड़ रुपए की राशि जीती है, बट कम ही लोगों को पता है कि टैक्स कटने के बाद हाथ में कितने पैसे आए हैं। तो चलिए जानते हैं कि शो में कितनी प्राइज मनी जीतने पर उनके अमाउंट में से कितना टैक्स काटा जाता है। 1 करोड़ रुपए जीतने पर हाथ में आएगा इतना अमाउंट। कौन बनेगा करोड़पति 15 में 1 करोड़ रुपए जीतने वाले जसकरण सिंह की प्राइज मनी में से 30% टैक्स देना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने। इसके बाद जितना टैक्स कटा है उस पर 10% सरचार्ज जो है वो लगेगा। इसके बाद 4% इस पर सेस भी देना होगा। तो इसका कुल किया जाए अगर तो जसकरण सिंह के 1 करोड़ रुपए में से 34 लाख रुपए टैक्स में देने के बाद 65 लाख रुपए ही हाथ में मिलेंगे, पैंसठ लाख अड़सठ हजार। और 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा अमाउंट पर 15% सरचार्ज देना होता है। वहीं कंटेस्टेंट 50 लाख रुपए से ज़्यादा अगर जीतते हैं तो उन्हें 10% देना पड़ता है। ठीक है, तो अब 7 करोड़ जीतने पर कितने मिलेंगे? अगर कोई कंटेस्टेंट 7 करोड़ रुपए जीत जाता है तो उसके खाते में केवल चौवालीस लाख अट्ठासी हज़ार कुछ रुपए ही आते हैं 7 करोड़ रुपए में से। तो 15% के सरचार्ज के तहत 31 लाख और 4% सेस यानी 9 लाख रुपए चार्ज होते हैं, जो कुल मिलाकर आ, मतलब आ, बहुत सारे इतने पैसे कट जाते हैं। तो शो के इन नियमों और टैक्स की प्रक्रिया से होकर गुजरने की जानकारी जो है कम ही लोगों को होती है। तो उम्मीद करूंगी दोस्तों आपको मैंने सही जानकारी दी है। तो वीडियो ज़रा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इसे SHARE कीजिए, LIKE कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE- करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, आगे फिर मिलूंगी। धन्यवाद।